नमस्कार दोस्तों, मैं शेखर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं इस यूट्यूब क्लास में। दोस्तों आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, मुझसे एक बार इंटरव्यू में पूछा गया था, पीएससी व्यापम में भी प्रश्न इससे आए हुए हैं, ठीक है, क्लियर है। और ये मेरे ध्यान में इसलिए आया क्योंकि हाल ही में सुशांत सिंह सुसाइड केस में जो ईडी ने ईडी ने रिया चक्रवर्ती के खिलाफ, है ना, ईडी ने रिया चक्रवर्ती के खिलाफ मामला दर्ज किया है, ठीक। तो जब कभी भी वित्तीय मामलों से संबंधित कोई भी प्रकरण होता है उसमें ईडी की नज़र रहती है हमेशा सही, है ना। तो यहाँ पे चूँकि ऐसा माना जा रहा है कि कहीं ना कहीं इस सुसाइड केस में कहीं ना कहीं वित्तीय लेन देन शामिल है, इसीलिए ईडी ने संज्ञान में लेकर जैसे ही पटना में रिया चक्रवर्ती के खिलाफ, है ना, एफआईआर दर्ज हुआ, तो ईडी ने मुंबई की जो शाखा, मुंबई में जो ईडी है, है ना, ईडी की शाखा है मुंबई में, उन्होंने संज्ञान लेकर के रिया चक्रवर्ती के खिलाफ क्या किया, केस दर्ज किया है, ठीक। तो दोस्तों ये कई बार आते रहता है कि ईडी ने कहीं पे केस दर्ज किया, कहीं पर, है ना, कोई संपत्ति जब्त की, है ना। तो ये आपको भी पता होना चाहिए ईडी का क्या मतलब होता है, स्थापना कब हुआ, ठीक है, ईडी का फुल फॉर्म क्या है, ईडी के अधिकार क्या है और ईडी ईडी के कार्य क्या है, ठीक है। अगर इसका हम इम्पोर्टेंस देखेंगे तो, है ना, सीजीपीएससी इंटरव्यू में तो मुझसे पूछा ही जा चुका है ना, और ऐसे टॉपिक को ज़्यादा पूछा जाता है इंटरव्यू में कभी भी, जब जो हाईलाइट रहता है या फिर जिसको छात्र बिल्कुल ध्यान दे करके नहीं पढ़ते है कि नहीं। तो सीजीपीएससी इंटरव्यू में तो मुझसे पूछा जा चुका है भाई, है ना, सीजी व्यापम में आ चुका है ईडी के फुल फॉर्म और कार्य पे प्रश्न, है ना। और पीएससी मेंस में जब आर्थिक सुधार पढ़ते हैं तो वहाँ पे वहाँ पे फेरा और फेमा एक्ट पढ़ते हैं ना, फेरा और फेमा एक्ट पढ़ेंगे तो फेरा और फेमा एक्ट के तहत भारत का कौन सा निदेशालय काम करता है, आपका आंसर क्या होगा, ईडी होगा, है ना, enforcement directorate काम करता है। क्लियर है, ठीक है। तो ये आपके सिलेबस से बाहर का टॉपिक नहीं है, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं कि प्रवर्तन निदेशालय ईडी का मतलब क्या है, है ना, और क्या यह संवैधानिक निकाय है कि गैर संवैधानिक निकाय है, ठीक है, है ना। अक्सर हम लोग इकोनॉमिक्स वगैरह में, इकोनॉमिक्स में आप लोग कभी भी देखना, ठीक है, अक्सर इकोनॉमिक्स में हम संवैधानिक निकाय, है ना, संवैधानिक निकाय और गैर संवैधानिक निकाय के बारे में चर्चा करते हैं, ठीक है। तो इस टॉपिक को हमेशा से, क्योंकि ये संवैधानिक निकाय और गैर संवैधानिक निकाय ढेर सारे हैं भारत में, है कि नहीं।
तो जनरली इस टॉपिक को हम छोड़ देते हैं, लेकिन ये चूँकि अभी करंट अफेयर में, करंट अफेयर में तो हमेशा रहता है, हमें ध्यान देने की बस ज़रूरत रहता है। और मेरा मानना है कि करंट अफेयर के भी पढ़ने का तभी महत्व है जब आप अगर कोई भी एजेंसी जांच कर रही है तो उसके बारे में आपको ए टू जेड पता होना ही चाहिए, है ना, कंपटीशन दृष्टिकोण से, तभी आप आसानी से क्लियर एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे, कोई भी एग्जाम को, ठीक है। तो देखते हैं ईडी का मतलब क्या होता है। तो जैसे मैंने पहले ही कहा, ईडी क्या है, एक जांच एजेंसी है ना, एक जांच एजेंसी है जो प्रमुख रूप से भारत सरकार के, है ना, भारत सरकार की एजेंसी है। और भारत सरकार के किस मंत्रालय के अधीन काम करता है, तो क्या लगेंगे, भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अधीन काम करता है, याद रखना, ठीक है, राजस्व विभाग, ठीक है। वित्त मंत्रालय के अंडर में ढेर सारे सेक्शन होंगे या विभाग होंगे, जैसे आर्थिक कार्य विभाग बजट तैयार करता है, उसी प्रकार से राजस्व विभाग के अंतर्गत क्या आता है, ईडी आता है, ठीक। और इसका काम क्या है आगे देखेंगे, है ना। और ये क्या है, यह ऐसी महत्वपूर्ण एजेंसी है जो भारत में विदेशी संपत्ति मामला, है ना, जैसे कि फॉरेन एक्सचेंज, चाहे कोई चीज़ फॉरेन एक्सचेंज कोई इन्वेस्टमेंट करता है यहाँ से, है ना, विदेशी जो फॉरेनर, जो फॉरेन से कोई इन्वेस्टमेंट आता है यहाँ, तो उन सभी चीज़ों को भी जांच करेगा, ये विदेशी मामलों की जांच करेगा, संपत्तियों की जांच करेगा। धन शोधन, है ना, यानी मनी लॉन्ड्रिंग, है ना, धन शोधन की जांच कर सकता है, कहीं अवैध तरीके से कमाए गए धन को या मनी को वाइट मनी तो नहीं किया जा रहा है ना, तो मनी लॉन्ड्रिंग उसी को कहते हैं जब अवैध तरीके से कमाए गए धन को, है ना, वैध, वैध में बदलना या ब्लैक को वाइट में बदलना, ठीक है। आय से अधिक संपत्ति की जांच, ये तो हमेशा ही चर्चा में रहता होगा, कभी भी आप लोगों ने देखा होगा, आय से अधिक संपत्तियों की जांच भी कर सकता है, ठीक है। और उसमें पूछताछ करने का काम करती है, और अगर कोई दोषी पाया जाता है उसको संपत्ति भी कुर्क करने का ये काम करती है ईडी, याद रखिएगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रवर्तन निदेशालय जो है, पहली चीज़ तो ये गैर संवैधानिक निकाय है। किस प्रकार की निकाय है, यानी इसका हमारे संविधान में उल्लेख नहीं है, याद रखिएगा, है ना, इसका हमारे संविधान में उल्लेख नहीं है। क्लियर। अब देखिए, यह भारत सरकार के अधीन जो भारत सरकार ने जो फेरा और फेमा कानून बनाया है ना, फेरा 1973 में आया था, याद रखना, और फेमा कब आया था, 1999 में आया था। तो उसके अधीन ये क्या करती है, काम करती है, याद रखना। और ये कानून क्या है हम आखिरी में देखेंगे, क्लियर है, ठीक है। तो ये गैर संवैधानिक निकाय है, क्लियर। अब आते हैं ईडी की स्थापना कब हुई, है ना, प्रश्न आते रहता है ईडी की स्थापना कब हुई कर करके। तो ईडी की स्थापना हुई थी एक मई उन्नीस सौ छप्पन को, ठीक है। और वर्तमान में जो ईडी है फेरा 1973, है ना, foreign exchange regulation act FERA फेरा अभी तो समाप्त हो चुका है, है ना, फे-, फेरा की जगह ही हमने क्या लाया है, फेमा। तो वर्तमान में ये फेमा के अंतर्गत काम करती है, याद रखना, ठीक है। और इसके पांच कार्यालय कौन कौन से हैं? मुंबई, चेन्नई, चंडीगढ़, कोलकाता और दिल्ली। दिल्ली में याद रखना आपका हेड क्वार्टर भी है ईडी का, ठीक है, हेड क्वार्टर है दिल्ली में, ठीक। मुंबई। अब ईडी का फुल फॉर्म देख लेते हैं, क्लियर है। ईडी का फुल फॉर्म है ना, enforcement directorate, इन्फोर्समेंट है ना, इन enforcement directorate है ना, या फिर डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट भी कहते हैं, याद रखना, या क्या बोलते हैं, directorate general of economic enforcement, है ना, क्लियर है। और जब 1 जून 2000 को फेमा लागू हुआ था, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट लागू हुआ था, तो उस समय उसके तुरंत बाद फेमा से संबंधित मामलों में ईडी को भी, है ना, मामले भी ईडी के अधिकार क्षेत्र में ही शामिल कर दिए गए थे, याद रखना। ईडी का अधिकार क्षेत्र क्या है आपका वर्तमान में, फेमा कानून जो है में जितने भी चीज़ें हैं वो उसका अधिकार क्षेत्र में आता है, ठीक है। और ये किस, कौन से एक्ट के तहत कार्य करता है, ये फेमा एक्ट के तहत कार्य करता है, है ना। फे, फेरा तो समाप्त हो चुका है। फेरा का उल्लेख बार बार इसलिए किया जा रहा है क्योंकि फेरा का ही, है ना, उदारवादी रूप क्या है आपका, फेमा है। तो ये फेमा एक्ट, फेमा एक्ट के अंतर्गत काम करता है, क्लियर है। तो फुल फॉर्म पता हो गया, enforcement directorate या डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट, दोनों सही है, ठीक है। अब जो सबसे महत्वपूर्ण है कि ईडी का अधिकार क्षेत्र क्या है, ठीक है, क्लियर। तो बताया ना कि प्रवर्तन निदेशालय को प्रवर्तन को प्रवर्तन निदेशालय को फेरा, है ना, फेरा 1973 और FEMA 1999 के तहत, ये दो अधिनियमों के तहत भारत सरकार की किसी भी तरह की वित्तीय जांच करने का अधिकार प्राप्त है। ये बहुत आईएमपी याद रखना। तो फेमा एक्ट के तहत, फेमा एक्ट के तहत वित्तीय मामलों की जांच कौन करता है भाई, तो आंसर आएगा आपका ईडी करता है, ठीक है। इसके अतिरिक्त जो ईडी, अगर इसके अलावा सरकार ने ईडी को विदेशी मुद्रा अधिनियम, है ना, के तहत उल्लंघन से निपटने की छूट भी प्रदान कर रखी है, है ना, ठीक। विदेशी मुद्रा का किस प्रकार से हम लोग, ठीक है, उसका रख रखाव करेंगे, उसको किस प्रकार से हम लोग क्या करेंगे, एक्सचेंज करेंगे, इस संबंधी अधिनियम पारित किए गए हैं, ठीक। उसी को विदेशी मुद्रा अधिनियम कहते हैं। और इसके तहत उल्लंघन से निपटने की भरपूर, अगर कोई व्यक्ति विदेशी मुद्रा अधिनियम का पालन नहीं करता तो, है ना, तो उसे क्या करने के लिए, उसे जांच करने के लिए, दंड देने के लिए भी क्या है, छूट दे दिया गया पूरे तरीके से। ईडी को विदेश में किसी भी संपत्ति पर कार्रवाई करके रोकथाम करने का अधिकार प्राप्त। अब देखिए, ठीक है, ईडी को विदेश में किसी भी संपत्ति पर, कोई भारतीयों ने अगर विदेश में अगर क्या किया, कहीं इन्वेस्टमेंट किया है और हो सकता है गलत तरीके से या ब्लैक मनी को वाइट में कन्वर्जन करके किया हुआ है, तो उसको उसको भी क्या करने का, उस पर कार्रवाई करके रोकथाम करने का भी अधिकार ईडी को प्राप्त है। ठीक है, अब इसके अतिरिक्त देखिए जरा यहाँ पे, इसके अतिरिक्त मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में पाए गए लोगों के खिलाफ जब्ती, याद रखिएगा, है ना, तो जब्ती जब्ती, गिरफ्तारी, खोज करने का अधिकार ईडी के पास है, याद रखना। मनी लॉन्ड्रिंग क्या है? पांचवा है, ईडी जो है वित्तीय रूप से देश में गैर कानूनी हो रहे, है ना, कार्य को लेकर उस पर कार्रवाई कर सकता है, है ना। जैसे कि सुशांत केस में भी आया था कि कहीं ना कहीं उसके खाते से पैसे गायब हुए हैं, तो कोई भी अगर वित्तीय रूप से देश में हो रहे कोई भी गैर कानूनी कार्यों पर संज्ञान लेने के अधिकार किसके पास है? आपके प्रवर्तन निदेशालय के पास है। ठीक है, तो ये अधिकार क्षेत्र है इसका। इसका अधिकार क्षेत्र जो है आपका याद रखना फेमा कानून, फेना फेमा कानून के तहत ही पूरे इसके अधिकार क्षेत्र हैं, याद रखिएगा। ठीक है, अब देखते हैं प्रवर्तन निदेशालय के कार्य। तो प्रवर्तन निदेशालय का मुख्य कार्य क्या है? फेमा के प्रावधानों के संदिग्ध जितने भी डाउटफुल रहेंगे, जितने भी लोग उसके उल्लंघन करेंगे, उसकी संदिग्धों की जांच करेंगे। ठीक है, तो मुख्य रूप से फेमा के प्रावधानों के संदिग्ध उल्लंघन की जांच करता है। कहीं पर फिर फेमा कानून का उल्लंघन तो नहीं हुआ। ठीक है, फेमा कानून एक बहुत ही महत्वपूर्ण कानून है, याद रखिएगा, हम वीडियो के अंत में इसको देखेंगे। ठीक, दूसरा यह है लेन देन संबंधित मामलों की जांच करता है, है ना, लेन देन से संबंधित मामलों की क्या करता है, ये जांच करता है। कहीं पर भी कोई भी वित्तीय लेन देन हो तो उसके मामलों की जांच कर सकता है। तीसरा, फॉरेन एक्सचेंज से जुड़े मामलों की जांच करता है। अगर विदेशी मुद्रा की कहीं पर लेन देन हो रही है, एक्सचेंज हो रही है, याद रखना, क्लियर है, तो उसका भी क्या करेगा, जांच करेगा। विदेश में किसी भी तरह कोई भी संपत्ति खरीदने पर ईडी उसकी जांच कर सकता है। अगर कोई भारतीय नागरिक है, है ना, और विदेश में अगर कोई संपत्ति खरीदता है, उसका भी जांच कर सकता है। जांच इसलिए करेगा, कहीं यहाँ का ब्लैक मनी तो वहाँ जाकर के वाइट नहीं कर रहा है ना, है ना। जैसे कि विजय माल्या जैसे जितने भी क्या है विलफुल डिफॉल्टर हैं, उन लोग कहीं यहाँ का पैसा ले जा कर के, यहाँ के मनी को ले जा कर के वहाँ तो इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं, इन सब के भी क्या कर सकता है, कोई भी विदेशी संपत्ति कहीं पर भी कोई विदेशी संपत्ति खरीद खरीदी जाती है तो उसका भी जांच ये कर सकता है। इसके अतिरिक्त जो पांचवा है, ईडी मुख्य रूप से फेमा उल्लंघन के दोषी पाए गए लोगों की संपत्ति को जब्त कर सकता है, याद रखिएगा, है ना। तो जब्त करने का भी इसको अधिकार प्राप्त है प्रवर्तन निदेशालय को। ठीक है, अब देखते हैं जो मनी लॉन्ड्रिंग हम चर्चा कर रहे थे, मनी लॉन्ड्रिंग होता क्या है, उसके बारे में थोड़ा सा शॉर्ट में एक एनालिसिस कर लेते हैं, ठीक है। तो मनी लॉन्ड्रिंग होता क्या है, तो मैं जैसे बता दिया था कि अवैध धन को वैध करना ही क्या है, एक प्रकार से मनी लॉन्ड्रिंग है, ठीक है। तो अवैध रूप से अर्जित की गई, अवैध रूप से अर्जित की गई आय को वैध रूप में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को ही क्या बोलते हैं, करने की प्रक्रिया को, प्रक्रिया यहाँ पे छूट गया है, है ना, क्या कहलाता है ये, मनी लॉन्ड्रिंग कहलाता है, यानी ब्लैक मनी को व्हाइट में कन्वर्जन करना। इसमें वैध रूप से निर्मित हो चुकी आय के स्रोतों की जांच, है ना। अब होता क्या है, कोई व्यक्ति ने अगर ब्लैक से व्हाइट कर लिया है तो इस प्रकार से परिवर्तित हो जाएगा आय के स्रोतों की जांच एजेंसी भी पता करने में सफल रहती है। ईडी भी कभी-कभी ऐसा होता है ना कि इत-, इस तरीके से ब्लैक से व्हाइट कर लिया जाता है कि आप उसके सोर्स को भी नहीं जान पाएंगे, ठीक है। जो व्यक्ति इस प्रकार के अपने अवैध धन को वैध करता है उसे क्या बोलते हैं, लाउंड्रर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लाउंड्रर, ठीक है। तो हिंदी में इसको धन शोधन भी कहते हैं। क्या बोलते हैं, धन शोधन। लिख लीजिएगा, यहाँ पे लिखा नहीं है। धन का शोध करना और है ना, ब्लैक मनी को क्या कर देना, व्हाइट कर देना, यही क्या कहते हैं, धन शोधन। शोधन मतलब रिफाइनरी के प्रकार से पढ़ते हैं ना, धन तेल शोधक कारखाने पढ़ते हैं, रिफाइनरी पढ़ते हैं। तो उसी प्रकार से धन का शोधन कैसे होता है, जब ब्लैक मनी को व्हाइट में कन्वर्ट कर दिया जाता है, और जो कन्वर्ट करने वाले उसे क्या बोलते हैं, लाउंड्रर बोलते हैं। याद रखना, क्या बोलते हैं, लाउंड्रर, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं। इस संबंध में ये ब्लैक मनी व्हाइट मनी में कन्वर्जन कैसे होता है, भारत में इसका क्या इतिहास, इन सबको भी थोड़ा थोड़ा नज़र डाल लेते हैं। तो भारत में जो मनी लॉन्ड्रिंग जो होता है, भारत में भी अवैध धन को वैध बनाने के कार्य चोरी छुपे होते रहता है। ये तो मालूम ही होगा, बड़े बड़े नेताओं का कभी कभी नाम आता रहता है, आते रहता है, है ना। 1990 के दशक में मनी लॉन्ड्रिंग को हवाला लेन देन के रूप में जाना जाता है ना, तो हवाला भी इससे संबंधित है, याद रखिएगा। मनी लॉन्ड्रिंग, मनी लॉन्ड्रिंग को हवाला लेन देन के रूप में जाना जाता है। इस समय भारत में कई देखेंगे तो बड़े बड़े नेताओं का नाम है ना, जो पुराने नेता हैं उनका नाम क्या आता है मनी लॉन्ड्रिंग में या हवाला व्यापार में सामने आए हैं ना, 1990 के दशक में, ठीक है। 1990 के दशक में क्या हुआ, बहुत ज़्यादा इस तरीके के जो मनी लॉन्ड्रिंग है भारत में सामने आए, ये अभी भी होते रहते हैं, है ना। कई लोगों, लोग इनसे जुड़े रहते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग का केस कई लोगों पे चलते रहता है, ठीक है। जिसे मनी लॉन्ड्रिंग शब्द भी क्या हुआ, भारत में प्रचलित हुआ, 1990 के दशक ज़्यादा चालू हुआ, याद रखना। और अगर बोला जाए कि मनी लॉन्ड्रिंग शब्द आया कहाँ से है, तो यूएसए से आया है। कहाँ से आया है, अमेरिका, संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से आया है, याद रखिएगा, है ना, मनी लॉन्ड्रिंग का जो शब्द है, ठीक है। भारत में 1990 के दशक में ज़्यादा आया हुआ है, ठीक है।
अब देखते हैं मनी लॉन्ड्रिंग के तरीके, ठीक है। मनी लॉन्ड्रिंग करने वाला व्यक्ति अपने धन को वैध दिखाने के लिए एक फर्जी कंपनी बनाता है, है ना। तो ईडी का नज़र इसमें क्यों पड़ा सुशांत सुसाइड केस में? क्योंकि व्यक्ति जो अपने वैध धन को दिखाने के लिए क्या करता है, फर्जी कंपनी बनाता है। इस प्रकार की कंपनियां को सेल कंपनियां कहते हैं। कई बार इकोनॉमिक्स में आया है सेल कंपनी किसे कहते हैं, तो याद रखना सेल कंपनी उस कंपनी को कहते हैं जो क्या करता है, केवल, है ना, ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए केवल कागजात पर, कागजातों पर बनी होती है ना, डॉक्यूमेंट्स पर ही बनी होती है, ठीक है, और वास्तविक में इसका अस्तित्व नहीं होता। जैसे सुशांत केस में भी, मर्डर केस में बोला गया था कि एक साल से कंपनी किसी प्रकार का लेन देन नहीं किया है, ठीक है। तो इन कंपनियों को बैलेंस शीट में करोड़ों का लेन देन क्या हो दिखाया जाता है, है ना, ताकि टैक्स बच जाए, जो कि वास्तविक रूप से सही नहीं होता। यह इनकम टैक्स नहीं भरते हैं, बताया ना। यदि कोई इनकी जांच करता है तो क्या करते हैं, गलत जानकारी दी जाती है। यह कंपनी केवल कागज़ पर ही चलती है, सेल कंपनी की बात हो रही है ना, वास्तविक रूप से इनका कोई अस्तित्व नहीं होता है। अन्य तरीकों में व्यक्ति उस अवैध आय से चल अचल, जो आय से क्या करता है, चल और अचल संपत्ति खरीदते हैं, ठीक है, क्लियर है। आपने ब्लैक मनी को वाइट किया और वाइट मनी से क्या करेंगे, ढेर सारे चल और अचल संपत्ति खरीदेंगे। तो ये निरंतर क्या है, ये सर्कुलर चलते जाता है पूरा इकोनॉमी, जो कि इकोनॉमी के लिए क्या होता है, हानिकारक होता है, ठीक है। जिनकी कीमत बहुत ही कम दिखाई देती है और जिससे टैक्स क्या है, बचाया जा सके, ठीक है। और क्या होता है, कीमत भी कम दिखाई जाएगी और टैक्स भी कुल मिलाकर टैक्स को बचाने के लिए सब तरीके अपनाए जाते हैं, ठीक है। अब देखते हैं भारत में मनी लॉन्ड्रिंग के लिए कोई कानून है क्या। तो भारत में मनी लॉन्ड्रिंग के लिए कानून 2002 में बनाया गया था ना, प्री के पॉइंट ऑफ हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। और मनी लॉन्ड्रिंग अधिनियम 2002, prevention of money laundering act 2002 के नाम से पारित किया गया, ठीक है। अब तक इसमें कितने बार संशोधन किए जा चुके हैं, 3 संशोधन किए जा चुके हैं, ठीक। कब कब, 2005, 2009 और 2012। इस अधिनियम में क्या अवैध धन, अवैध जो लेन देन को भी क्या किया गया है, कानूनी दायरे में लाया गया है। गलत तरीके से पैसे लेना या देना, ये भी क्या है, आपके कानून के दायरे में आएंगे। क्लियर है। तो दोस्तों अंत में फेरा और फेमा देख लेते हैं। दोस्तों अभी कुछ देर पहले आपको मैंने बताया कि मनी लॉन्ड्रिंग है ना, मनी लॉन्ड्रिंग और जो हवाला व्यापार, है ना। एक्चुअल में इसको अच्छे से पढ़ा जाता है इकोनॉमिक्स में। हवाला व्यापार, हवाला ट्रेड को रोकने के लिए याद रखिएगा, ठीक है। होता यह था दोस्तों कि यहाँ का जो ब्लैक मनी है उसको विदेश, विदेशों में भेज करके क्या करते थे, उसको वाइट करा लेते थे, याद रखिएगा। और वाइट होने के बाद उसी पैसे को फिर से इंडिया में ले ला करके क्या करते थे, इन्वेस्टमेंट करते थे। तो ये कुल मिलाकर के मनी लॉन्ड्रिंग हुआ ना कि अवैध तरीके से कमाए गए धन को या फिर अवैध धन को वैध में पर बदल, पर बदलना या परिवर्तित करना, मनी लॉन्ड्रिंग और हवाला व्यापार, है ना। कभी डिटेल में क्लास लगेगी तो बताएं, बताऊंगा आप लोग को कि ये हवाला व्यापार होता क्या है, है ना। कुल मिलाकर के ये क्या है, सरकार को किसी भी जो जहाँ कहीं भी सरकार को कर बनती है, है ना, है ना, टैक्स बनती है, उस टैक्स को न देना ही क्या है, एक प्रकार से आप ये समझिए हवाला व्यापार है, है ना। जैसे कि यहाँ कोई व्यक्ति, जैसे कि कुछ दिनों पहले, दो सालों पहले राहत फ-, फ़तेह अली खान जो पाकिस्तानी सिंगर है ना, ये पाकिस्तानी सिंगर है, वो पकड़ा गए थे हवाला ट्रेड में। हुआ ये था कि यहाँ से वो क्या करते हैं, यहाँ गाना गाते हैं मालूम है, यहाँ अर्निंग करते हैं, यहाँ से इंडिया से कहाँ जा रहे थे, पाकिस्तान जा रहे थे। तो नियम ये बोलता है कि किसी भी तरीके से आप कोई भी अगर यहाँ से पैसे ले जा रहे हैं तो सरकार को उचित टैक्स और उचित चैनल के माध्यम से कहाँ जाना चाहिए, पाकिस्तान जाना चाहिए। लेकिन हुआ ये कि वो बिना टैक्स चुकाए हवाला एजेंट के माध्यम से कहाँ उस पैसे को पाकिस्तान भेज रहे थे, ठीक है। तो जब इस बात का खुलासा हुआ और वो व्यक्ति पकड़ा ही गया, है ना, जो एजेंट था वो पकड़ा गया, तो उन पे आप, आपका ना फेमा एक्ट लगा, ठीक है। इस एक्ट के तहत हुआ ये कि उनको जैसे जितना भी रकम उसमें पकड़ाया गया होगा उसका तीन गुना उनको क्या पड़ा, जुर्माना पड़ा। यानी एक लाख रुपए अगर पकड़ा, पकड़ा गए रहे होंगे तो कितना पड़ा, कितना लगा होगा उनको, तीन लाख रुपए का जुर्माना देना पड़ा। तो यही क्या है आपका एक प्रकार से हवाला स्कैंडल है, ठीक है, क्लियर है। तो मनी लॉन्ड्रिंग और हवाला व्यापार को रोकने के लिए क्या लाया गया था आपका, फेरा, फेरा एक्ट लाया गया था, ठीक। कब लाया गया था, नाइनटीन सेवेंटी थ्री में लाया गया था, ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी थ्री में लाया गया था, याद रखना। और एक, एक जनवरी चौहत्तर को ये लागू हुआ था, चौहत्तर से लागू हुआ था। इसमें भी आपको एक जून दो हज़ार में ये लागू हुआ था, याद रखना। ये अधिनियम लाया गया था कब, तिहत्तर में, और लागू कब हुआ, चौहत्तर में। इसी प्रकार से निन्यानवे में आया, दो हज़ार में लागू हुआ, ठीक है। तो इसका उद्देश्य क्या था, पहला तो ये था हवाला व्यापार और मनी लॉन्ड्रिंग जैसे गतिविधियों को रोकना, ठीक है, और विदेशी मुद्रा भंडार का नियमन तथा संरक्षण, ठीक। विदेश से अगर कोई इन्वेस्टर आ रहा है, ठीक है, जो foreign exchange reserve, foreign exchange regulation act, विदेश से कोई अगर इन्वेस्टमेंट आ रहा है तो उसे अच्छे तरीके से उसका नियमन करना और क्या करना, उसका संरक्षण करना, ठीक है। कोई विदेशी अगर आकर के भारत में अगर कोई उद्योग लगा रहा है तो उससे पहले जो जांच करने का फर्ज बनता है ना ईडी के पास कि सबसे पहले तो भाई वो पूछे कि आपने सही तरीके से कमा के तो लगाए हैं ना यहाँ पैसे इंडिया में, ऐसा तो नहीं कि आप ब्लैक मनी को यहाँ पे आकर के वाइट कर रहे हैं। तो इन सब सारी चीज़ों का पूछताछ आपको ईडी करता है, मान के चलो, ठीक है। और कौन से एक्ट के तहत करता है, एक कानून है वो था, मतलब था, ये क्या था, फेरा था, ठीक है। तो इसको हटा करके ये थोड़ा सा कठिन कानून था। होता ये था कि 1990 के दशक के आते आते जितने भी जो इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर थे उनमें क्या हो गया, डर और भय का माहौल होने लगा। क्यों डर और भय का माहौल होने लगा? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि इसके अंतर्गत अगर कोई आदमी पकड़ा गया, अपना जो इनकम का सोर्स नहीं बता पाया, तो उसको जेल और सज़ा, जेल साथ ही साथ जुर्माना, दोनों की सज़ा का प्रावधान था, याद रखना, ठीक। ऐसे में क्या हुआ, इन्वेस्टर लोग हतोत्साहित हुए, ठीक है। ये थोड़ा सा कठोर कानून था। और कितने साल का सज़ा होता था, सबसे पहले तो सज़ा भी होता था, साथ ही साथ पाँच गुना, कितने गुना, पाँच गुना रकम आपको क्या करना पड़ता था, चुकाना पड़ता था। अगर आप फेरा के तहत अगर आप पर कार्रवाई होती है और आप दोषी पाए जाते हैं तो कितना गुना, पाँच गुना, ठीक है। और अगर दोष, अगर आप दोष सिद्ध हो गए तो आपको व्यक्ति के ऊपर था कि आपको दोषी मान लिया जाएगा, ठीक है। और आप अपना क्या करेंगे, एक क्रिमिनल की तरह, अपराधी की तरह, है ना, है ना, क्रिमिनल लॉ है, याद रखना। ये कैसा लॉ है, ये क्रिमिनल लॉ है, यानी आपको एक अपराधी की तरह पेश किया जाएगा, ये क्रिमिनल लॉ है। कौन, फेरा, फेरा क्रिमिनल लॉ है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों से डर और भय, भय का माहौल व्याप्त होने लगा उन्नीस सौ नब्बे के नब्बे के दशक में आते आते। तो जब सरकार ने एलपीजी को अपनाया, एलपीजी को अपनाया 1990 के दशक में, तो ये भी बात उठी कि हम इस कानून को भी लचीला बनाएं। लेकिन इस पर प्रयास 1999 में ये प्रयास सफल होता है, मान के चलिए। उन्नीस सौ निन्यानवे में मुद्रा का प्रबंधन के लिए, अब रेगुलेशन नहीं करेंगे, नियमन नहीं करेंगे, ये थोड़ा कठोर शब्द है। अब कैसा करें, क्या करेंगे, अब प्रबंधन करेंगे, ठीक है। और विदेशी व्यापार को क्या करेंगे, बढ़ावा देंगे। और विदेशी भुगतान को क्या करेंगे, अधिक से अधिक सुविधाजनक बनाने के लिए क्या लाया गया, फेमा लाया गया, ठीक है। उल्लंघन को इस फेमा के अंतर्गत विदेशी मुद्रा नियमों के उल्लंघन को दंडनीय बनाया गया, है ना। इससे संबंधित मुकदमों का निपटारा सिविल प्रक्रिया के तहत, याद रखना। यहाँ पे अपराधी, अपराधी माना जाता था, सिविल नहीं ये था, ये क्या था, ये क्रिमिनल लॉ था ये। और ये क्या था, सिविल लॉ था, ठीक है, ये क्रिमिनल लॉ था। क्लियर। अब देखो, फेमा के तहत अधिकतम अपराध जो था क्या था, राशि का तीन गुना जुर्माना लगाया जा सकता था। देखो कितने गुना था, अपराध की राशि का तीन गुना जुर्माना लग सकता है इसमें, है ना। और दोष सिद्धि का दायित्व किसके पास था, दोष सिद्धि की दायित्व के बाद प्रवर्तन एजेंसी के ऊपर था, है ना। यानी व्यक्ति को इसमें दोषी नहीं माना जाता था जब तक प्रवर्तन एजेंसी या ईडी उसको ना प्रूफ करे। क्लियर है।
तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक करें। वीडियो कैसा लगा कृपया कमेंट बॉक्स में बताएं और इस टॉपिक को प्लीज़ मत छोड़ना, बहुत ही आईएमपी है, जनरली हम इसको पढ़ते नहीं हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much देखने के लिए, thank you very much.